तो दोस्तो तो फिर से स्वागत है आपका हमारे एक और नए ब्लोग में और अभी हम हैं अपने दियरी पे क्योंकि अभी आये हैं एक साधु जी को दुध ले कराये थे क्योंकि सुबा में हम लोग का भीक्षा कराये थे हम लोग तो वो साधु जी कवल सुबा में एक टाइम खाते हैं और रात के समय में एक नर्यारी दुध लेते हैं जो नर्यारी का साइज होता है लेकिन अभी कम आऊसम बहुत गड़बड है देखिए चारो तरफ पानी लगा है इदर पूरा बारी सो रहा है अभी लेकिन हम लोग आए हैं यहां पे और यह हम लोग के तरफ का दियरी है और पीछे में देखिए स्विवपुर गंगा घाट का जो पूर बन रहा है वो दिखाई दे रहा है आप लोग को और उधर हम लोग का गाउं है और अभी हम जा रहे हैं दूध लेकर और चलिए आपको वहां पे चलते हैं थोड़ा वहां का भी नजारा दिखाते हैं और देखिए कितना सुहाना मौसम हुआ है और पूरा रास्ता अभी खराब है कच्छी रास्ता है मिटी वाला लेकिन वहीं पे साधुजी रहते हैं और इनका नाम है म लोग लेकर जा रहा है दूद्ध और देखियो वहाँ पर सामने में आप लोग को अभी दिखाई दे रहा होगा एक छोटा सा घर है और रात के समय में भी अकेले यहाँ पर रहते हैं और यहीं पर भगवान का नाम जब करते हैं अपना और जो भक्त लोग है सवधालू लोग है वो भिक्षा कराते हैं उनको और देखिये चारों तरफ में बिल्कुल सुनसान कोई घर नहीं है क्योंकि यह दियरी है और वहाँ पर हम जा रहे हैं अभी हम धीरे-धीरे उनके नजदिक पहुच रहे हैं और थोड़ा हम लोग ते चल रहे हैं क्योंकि बारिस भी हो रहा है जल्दी-जल्दी जाएंगे और वहां पर दूध देख करके फिर जल्दी में ही वहां से निकलेंगे नहीं तो बारिस आज आएगा तो हम लोग आये हैं अपना मोटर साइकल ले करके तो घर पर नहीं पहुच पहेंगे क्योंकि रास्ता बहुत खराब है रास्ता का हल ब इधर देखिए कितना बड़ा खाई है क्योंकि ये पूरा दियर ही बोला जाता है हम लोग के छेत रगा इधर के वल खेती करने वाले लोग ही आते हैं और अभी साम का समय हो चुका है पूरा तो देखिए अभी उनके घर के सामने हम लोग आ गए हैं और वहाँ पर साधु जी का आदेश है कि कोई भी मोबाईल नहीं निकालेगा और कोई भी कुछ वीडियो नहीं बनाएगा क्योंकि सोसल मीडिया से ये दूर रहते हैं लेकिन आप लोग को थोड़ा सा दिखा रहे यहां से वहाँ पर भी पहुँच के थोड़ा आप लोग को दिखाएंगे क्योंकि वहाँ पर कुछ जाकर बोलेंगे नहीं कि वह लेक थोड़ा सा वीडियो बना लेंगे साधु जी का भी और आप लोग को दिखाएंगे और देखिए साधु जी कि यहां जाने का कोई रास और देखिए पहर रहे हैं वहां पर पुरा्थ तहसा जा रहा है तो चलिए पहुंच रहे हैं तो अब कि पक्ड़ी है रास्ता वहां का तृच्षी तहते जा के आप लोग फिजा इसमिक members बूलेंगे नहीं क्योंकि साधु जी को पता चल जाएगा कि हम विडियों बना रहे हैं उनका तो फिर गुस्सा हो जाएगे देखिये नजदीक में पहुंच गया है यहां पर दो आदमीं बैठे हैं पहले से आर मी होया है कि आदमीड चल जो आरण ही जाएगे जाएगे देखिये जाएगे अगो कर दो असे दिए जाएगे प्रॉप फिर जाएगे बीड़ में खाने जो आएगे। वहीं नहीं पाओगे, आगवान को आची की चाहा हो, कि हमें अच्छा पराप्त होगा, बासमेरे नहीं यह तरी बढ़ा नूँ यह तरी ठीक भाँ यह तरी ठीक होई यह तरी खुब बढ़िया भाई खाली होजाब जहाँ गाड़ी लागोल भीया नूँ उजे पाओगादेने ठीक भाँ आओ ने तम ऐवालू बढ़ ले वाँ ने यह ठीक भाँ आथा था अधानी खाती ठीक भाँ उमने खाती है तरी अधर निकलप जाई तो अभी साधो जी को दूद दे दिये हैं और वहां का वीडियो आप लोगों को दिखाए ना वहां पे कुछ बोलना नहीं था क्योंकि समाश जाते हैं साधो जी की वीडियो बना रहे हैं तो फिर बहुत ज्यादा गुसा हो जाते हैं और देखिए वहां पे पीछे में उनका घर दिखा इदर आये जो कुटिया है वही पे उरहते हैं और मौसम को देखते हुए ज्यादा हम लोग ठारे नहीं वहां पे और पहले से दो आद्मी बैठे थे हमेरे गाओं के और हम लोग वहां पे दूद देकर और परसाद लिए फिर वहां से निकल गए हैं हम लोग और अब जा रहे हैं घर और देखिए कितना भवान में लिन रहते हैं कि दीन रात वही पे पुजा पाठ करते हैं अकेले रहते हैं सुबा में एक टाइम खाना खाते हैं और साम के समय में एक नरी अरी दूद लेते हैं बस वही पी के रह जाते हैं तो चलिए अब हम लोग जा रहे हैं घर की तरफ तो आज का मकसद था कि थोड़ा आप लोग को यहां का वीडियो दिखा है कि हमारे छेतर में एक दीयरी में साधुजी रहते हैं और वो कैसे अपना जीवन यापन करते हैं और एक चीज़ और है कि यह जब भी चलते हैं तो पूरा गंगा के किनार से ही निकलते हैं कभी भी गाउं के तरफ नहीं घुशते हैं गाउं में भी नहीं रहते हैं यदि कोई बोले कि साधुजी अमारे गा लगा देते हैं ज्काव में रहिए हैं कभी भी रहें कि तो गंगा चैत्र के दियरी छेथराई से हो गया गंगा की किनार पकड़के ही चलते हैं और रहते हैं यही है इनका जीवन इसी तरह आपना जीवन करते हैं और भावान का नाम लेते हैं तो चलिये वीडियो कैसा लागा आप लो कमेंट में ज़रूर बता है कैगा और जो लो मेरे चेनल को सब्सक्राइब महीं किये है। घोलो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिए गा